Good morning student, आज की क्लास में बात करेंगे Computer Network के अंतर्गत TCP/IP model. Computer network पूरा का पूरा OSI model, जिसे हम लोग रेफरेंस मॉडल के नाम से भी जानते हैं, और TCP/IP model दोनों पर बेस्ड है। तो OSI model पर मैंने पहले ही वीडियो बना लिया है, एक इंट्रोडक्शन वीडियो करके बनाया हुआ था, और उसके बाद ये टोटल 7 लेयर होता है आपका। ये देखिए, आपका लेफ्ट में जो है वो आपका OSI model है और राइट में है आपका TCP/IP model है। ठीक है, तो ये जो हमारा OSI model है, पूरे के पूरे 7 लेयर पर मैंने अलग अलग वीडियो बनाया हुआ है एग्जाम्पल के साथ। उन सबको आप नहीं देखें तो एक बार देख लीजिएगा, या आई बटन के क्लिक पे मैं लिंक दे देता हूँ, वहाँ जाकर उसको देख लीजिएगा। बात करते हैं TCP/IP model का, तो ये सबसे पुराना यूज़ होने वाला हमारा मॉडल है और इसको बनाया था आपका, जिसे इंटरनेट का ओरिजिन कहना चाहिए। देखिए, जब से मैं Computer Network पढ़ाना शुरू किया हूँ, मैंने आपको बताया हुआ है कि जो हमारा Computer Network का जो शुरुआत हुआ है वो शुरू हुआ है आपका अर्पानेट से। मैंने बताया हुआ है आपको ये बताया हुआ है कि अर्पानेट ही है जो सबसे पहला नेटवर्क बना है। तो अर्पानेट ने ही कम्युनिकेशन के लिए, सूचनाओं का आदान प्रदान करने के लिए TCP/IP model का निर्माण किया था 1970 से 80 के बीच में। और आपने एक वर्ड और सुना होगा कि OSI model को रेफरेंस मॉडल कहा जाता है। रेफरेंस मॉडल इसलिए क्योंकि उन्होंने इसको रेफरेंस के तौर पर यूज़ कर रही है, ठीक है ना, इसीलिए उसको रेफरेंस मॉडल कहा जाता है, जबकि ओरिजिनल और जेन्युइन मॉडल हमारा TCP/IP model है। और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि आपका जो TCP/IP model है वो 4 लेयर पर बेस्ड था, application layer, transport layer, internet layer और आपका होता है नेटवर्क एक्सेस लेयर। हुआ क्या कि आपका जो एप्लीकेशन लेयर होता है TCP/IP model का, ये TCP/IP है, ये आपका OSI है। तो जो आपका OSI model का जो ऊपर के जो 3 लेयर है वो TCP/IP के फर्स्ट लेयर की तरह ही काम करता है। मतलब उन्होंने क्या कर दिया, एप्लीकेशन लेयर को 3 भाग में विभाजित कर दिया, या यूँ कहें कि एप्लीकेशन लेयर, प्रेजेंटेशन लेयर और सेशन लेयर, जो तीनों जो फंक्शन है वो आपका TCP/IP model का फर्स्ट लेयर जो है, या अगर ऐसे कहें कि टॉप से यदि डाउन टू अपन अप करें तो जो चौथे नंबर का लेयर है एप्लीकेशन लेयर, ऐसे कहें तो आपका जो है पहला लेयर और इधर के 3 लेयर मिलकर बना है। उसी प्रकार से आपका देख पा रहे हैं ट्रांसपोर्ट लेयर जो है वो तो आपका इसमें भी इसमें तो सेम है वो दोनों लेयर। वैसे ही आपका जो यदि हम कहें इंटरनेट लेयर, तो आपका इंटरनेट लेयर वैसे ही काम करता है जैसा आपका OSI model का नेटवर्क लेयर काम करता है। और डेटा लिंक लेयर और फिजिकल लेयर दोनों मिलकर वैसे ही काम करते हैं जैसे कि आपका नेटवर्क एक्सेस लेयर काम करता है। तो इस प्रकार से OSI model का 7 लेयर को हमने कंप्रेस करके TCP/IP model का 4 लेयर की तरह काम करता है, ऐसा हम बोल सकते हैं। ठीक है ना, समझ गए क्या? ऊपर का 3 लेयर आपका एप्लीकेशन लेयर हो गया, ट्रांसपोर्ट लेयर की तरह काम करता है, नेटवर्क लेयर जो है इंटरनेट एक्सेस लेयर, और आपका डेटा लिंक लेयर और फिजिकल लेयर आपका नेटवर्क लेयर। तो ये दोनों को मैंने कंपैरिजन आपको बता दिया। OSI को बनाया था ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन। आप जब आप OSI को देखेंगे वहाँ आपको अच्छे समझ में आ जाएगा। इसको 1984 ऐसा कहा जाता है, ठीक है। एग्जैक्ट ईयर तो बता पाना थोड़ा पॉसिबल नहीं होता है, बट 1984 जो है मतलब OSI model जो है TCP/IP के बाद ही बना था। तो 70 से 80 के दौरान जो है TCP/IP model बना था। उसके बाद फिर जो है 80 के बाद जो है आप एक रेंज बताना चाहे बता सकते हैं कि 80 से 84 के बीच में OSI model का निर्माण किया गया था। Open system interconnection full form होता है, और ISO ने बनाया था, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर स्टैंडर्डाइजेशन ने, ठीक है क्या। ये आप इसको एक बार देख लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास, जिसमें पूरा पूरा बात करूंगा मैं TCP/IP model का, और एक ही लेक्चर में पूरा का पूरा जो है TCP/IP model को मैं जो है कंप्लीट करने वाला हूँ। चलिए देखते हैं। तो देखिए TCP/IP का फुल फॉर्म क्या होता है, ये तो एब्रिएशन है आपका TCP/IP। तो TCP का फुल फॉर्म होता है Transmission control protocol. ये मैंने आपको ट्रांसपोर्ट लेयर जिस टाइम पढ़ाया था उस टाइम मैंने बताया था कि दो प्रकार का प्रोटोकॉल होता है, एक TCP एक UDP। तो जो TCP है आपका वही है Transmission control protocol, और IP का मतलब होता है internet protocol. Internet protocol जो आपका नेटवर्क लेयर में काम करता है, ये मैंने पहले ही बताया हुआ है, और जो TCP है आपका ट्रांसपोर्ट लेयर में काम करता है। दोनों को कंबाइन करके TCP/IP model का निर्माण किया गया था। TCP/IP जो है WWW, जिसको हम लोग वर्ल्ड वाइड वेब के नाम से जानते हैं, वहाँ पर जो है यूज़ होने वाला एक प्रकार का प्रोटोकॉल है जिसे हम लोग इंटरनेट भी कहते हैं। इंटरनेट जब भी चलाएंगे आप तो वहाँ पे देखिएगा WWW, आपने कभी भी वेबसाइट देखा होगा www.google.co.in ऐसा लिखा रहता है। तो ये जो WWW है वो आपका क्या है, वर्ल्ड वाइड वेब है, जो इंटरनेट सर्विस प्रदान करने के लिए जो है इस प्रोटोकॉल का यूज़ करता है, जिसका नाम है TCP/IP। ठीक है क्या। तो सबसे पहले दिमाग में क्वेश्चन उठता है कि भाई ये किस प्रकार के कम्युनिकेशन के लिए उपयोग किया जाता है। तो ये जो है भाई आपका एंड टू एंड कम्युनिकेशन के लिए जो है उपयोग में लाया जाता है। इससे पहले मैंने आपको जब OSI model बताया था उस टाइम मैंने बताया था कि जो आपका डेटा लिंक लेयर होता है वो आपका hop to hop delivery, node to node delivery, मतलब एक नोड से दूसरे नोड तक पहुंचाने का काम करता है। जबकि आपका जो नेटवर्क लेयर होता है वो हमारा क्या करता है भाई, होस्ट टू होस्ट डिलीवरी के लिए उपयोग किया जाता है। मतलब जो होस्ट कर रहा है, जैसे ये आपका यहाँ पे जैसे एन नंबर ऑफ सिस्टम है, यहाँ पे भी एन नंबर ऑफ सिस्टम है, तो वो जो क्या करेगा यहाँ से यहाँ सर्विस प्रदान कराता है। और आपका जो ट्रांसपोर्ट लेयर है, ठीक है, वो क्या करता है आपका एंड टू एंड, मतलब एक छोर से दूसरे छोर तक, मतलब जिसको हम लोग सोर्स से डेस्टिनेशन भी कह सकते हैं, इसको एंड टू एंड कम्युनिकेशन भी कहते हैं, पॉइंट टू पॉइंट कहते हैं, ठीक है ना। चलिए, सॉरी प्रोसेस टू प्रोसेस कहना चाहिए, पॉइंट टू पॉइंट नहीं, प्रोसेस टू प्रोसेस कम्युनिकेशन के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। TCP/IP का शुरुआत जो है 1970 से किया गया था और 1970 से 80 की जो कालखंड है उसको हम लोग बोल सकते हैं कि इस दौरान जो है इसका निर्माण किया गया था। कौन से देश ने किया था? तो USA ने किया था, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका ने। और मैंने जब अर्पानेट बताया था उस समय भी बताया था कि यह डिफेंस के लिए यूज़ किया गया था, DOD department of defence ने इसको विकसित किया था। ये कुछ बेसिक जानकारी है जो आपको पता होना चाहिए कि एंड टू एंड कम्युनिकेशन के लिए उपयोग किया जाता है, WWW में इंटरनेट जो है सर्विस प्रदान करने के लिए, और इसका फुल फॉर्म क्लियर है क्या? ये हिस्ट्री अगर आप बता सकते हैं तो ठीक है, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। तो देख लीजिए कुछ इस प्रकार से आपका 4 लेयर है, application layer, transport layer, internet layer और आपका नेटवर्क एक्सेस लेयर। तो सबको एक एक करके मैं डील करता हूँ। चलिए देखते हैं, सबसे पहले हमारा आता है नेटवर्क एक्सेस लेयर। तो जैसे कि मैंने आपको पहले ही कहा है कि यदि आप कंपेयर करेंगे TCP/IP model का OSI model से, तो जो आपके नीचे का जो 2 लेयर होता है, फिजिकल लेयर और डाटा लिंक लेयर, तो इन दोनों लेयर का जो काम रहता है OSI model में, वही काम किसका रहता है आपका TCP/IP में नेटवर्क एक्सेस लेयर। आप कह सकते हैं कि OSI model का जो निम्नतम 2 लेयर होते हैं उनका ऊपर एक साथ कंबाइन करके जो है नेटवर्क एक्सेस लेयर बनाया गया था। चूँकि TCP/IP पहले बना गया था, इसलिए आप ये कह सकते हैं कि नेटवर्क एक्सेस लेयर को 2 भागों में विभाजित कर दिया गया था, एक डेटा लिंक लेयर और एक फिजिकल लेयर। क्लियर है क्या? करता क्या है, क्या उपयोग है, किस लिए इसका यूज़ किया जाता है? तो देखिए जो नेटवर्क एक्सेस लेयर है वो ये डिस्क्राइब करता है कि किस प्रकार से किसी भी आईपी डेटाग्राम को नेटवर्क में सेंड करना। तो देखिए अब यहाँ पे आपको पता, आईपी का तो फुल फॉर्म मैंने बता दिया है, internet protocol होता है। ये डेटाग्राम क्या है? तो देखिए होता क्या है, आपका जो डेटा है वो हमारा जो है, देख लीजिए, मान लीजिए ये 5 MB का आपका डेटा है, ठीक है, और ये जो है हमारा 5 MB के डेटा को हम क्या करेंगे, एक एक MB के ऐसे 5 छोटे छोटे जो है पैकेट में इसको डिवाइड कर लेंगे, ठीक है। ये यूँ कहें कि हम जो है डेटाग्राम बना रहे हैं, ठीक है। ये सभी सभी कितना है, एक एक MB का। तो किसी बड़े पैकेट को छोटे छोटे पैकेट में डिवाइड करना हमारा क्या कहलाता है, वो डेटाग्राम कहलाता है, ठीक है। तो बड़े पैकेट को छोटे छोटे पैकेट में डिवाइड करना, और डिवाइड क्यों कर रहे हैं, तो भाई देखिए क्या होता है कि यदि आपके नेटवर्क में, यदि आपके इंटरनेट की स्पीड यदि कम है और आप 5 MB का डेटा भेज पाने में सक्षम नहीं हैं, या एक साथ 5 MB भेजने में काफ़ी टाइम लग रहा है, तो आप क्या करिए, नेटवर्क में 5 MB के डेटा को सेंड करने के लिए आप छोटे छोटे ऐसे 5 भाग में उसको डिवाइड कर लीजिए। और ये जो है ज़रूरी नहीं कि आप 1 MB का डिवाइड करिए, पूरा पूरा डिपेंड करता है सेंडर और रिसीवर के ऊपर कि वो कम्युनिकेशन करे और वो डिसाइड करें कि जो हम डेटा भेजने वाले हैं, जो पैकेट बना के भेज रहे हैं, IP datagram जो बना रहे हैं, उसकी साइज़ कितनी होगी। तो आपको समझ में आ गया होगा कि डेटाग्राम का मतलब होता है किसी बड़े पैकेट को छोटे छोटे पैकेट में डिवाइड करना, ठीक है क्या। नेटवर्क लेयर में जो भी डेटा होता है वह पैकेट के फॉर्म में होता है।
ठीक है, डेटा किस फॉर्म में होता है, तो पैकेट के फॉर्म में होता है। और इन पैकेट को सोर्स से डेस्टिनेशन, सोर्स मतलब कौन, एक जो डेटा को जो सेंड करना चाहता है और एक डेस्टिनेशन वो जो उसको प्राप्त करना रहता है। ये सेंडर और ये हमारा रिसीवर, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, सोर्स और डेस्टिनेशन कहते हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए इनके बीच में मीडियम होगा, या तो वायरलेस होगा या वायर्ड होगा। तो यहाँ पे जब डेटा सेंड करना चाहता है, सोर्स डेस्टिनेशन कहें या सेंडर या रिसीवर करना चाहे, तो क्या करेगा, जो बड़ा डेटा है उसको जैसे छोटे छोटे पैकेट में डिवाइड करते जाएगा, प्रत्येक डेटा पैकेट का अपना एक नंबर देते जाएगा, ताकि वो जैसे ही डेस्टिनेशन में पहुंचे तो उन डेटाग्राम को वो क्या कर सके, ऑर्गेनाइज कर सके और फिर उसको उपयोग कर सके। क्लियर है क्या? चलिए, तो नेटवर्क लेयर जैसे ही आप देखिए आपके सिस्टम में आप लोग लैपटॉप वगैरह यूज़ करते हैं, तो जैसे ही पेन ड्राइव वगैरह डिटेक्ट करता है आपका डिवाइस, तो देखिएगा वो जो है हार्डवेयर को उसको इंस्टॉल करता है, उसको उपयोग के लायक बनाता है। तो नेटवर्क लेयर क्या करता है, जैसे ही आपको कुछ कोई भी नया हार्डवेयर, चाहे वो प्रिंटर हो, पेन ड्राइव हो या मोबाइल को भी आप कनेक्ट करते हैं, इस प्रकार से आप उदाहरण लेके समझ सकते हैं। तो जैसे ही कोई नया हार्डवेयर को डिटेक्ट करता है तो नेटवर्क एक्सेस लेयर का ही ये काम होता है कि भाई उसके लिए वो प्रोटोकॉल यदि कुछ यूज़ होना है तो प्रोटोकॉल प्रोवाइड करे, या हम यदि हार्डवेयर के टर्म्स में बात करें तो देखिए ड्राइवर चाहिए होता है। जैसे आप मोबाइल को डेटा केबल्स कनेक्ट करेंगे, यदि फर्स्ट टाइम करेंगे तो वो क्या करता है, ड्राइवर इंस्टॉल करता है, पेन ड्राइव को इंस्टॉल करता है, ठीक है। या आप प्रिंटर खरीद के लेकर आते हैं तो देखिएगा ड्राइवर की सीडी रहती है उसको इंस्टॉल करता है। तो ये सब काम रहता है नेटवर्क एक्सेस लेयर का, ताकि TCP/IP network पर नए हार्डवेयर को आसानी से इस्तेमाल कर सके। तो आप ओवरऑल ये कह सकते हैं कि हार्डवेयर से रिलेटेड देखिए, जैसे OSI model से कंपेयर करूँ मैं तो फिजिकल लेयर होता है। जो फिजिकल लेयर का काम क्या रहता है, जितने भी हार्डवेयर होते हैं, जैसे केबल होता है, नेटवर्क इंटरफेस कार्ड होता है, उससे संबंधित काम किसका रहता है, फिजिकल लेयर। फिजिकल नाम से ही भौतिक चीज़ें बस। तो मैंने पहले ही कह दिया कि जो नेटवर्क एक्सेस लेयर होता है वो फिजिकल लेयर और डेटा लिंक लेयर दोनों को मिलकर काम कराता है। तो देख लीजिए यहाँ से पता चल गया कि हार्डवेयर से संबंधित नए हार्डवेयर को डिटेक्ट करना फिजिकल लेयर वाला काम भी कर रहा है, साथ साथ डेटा लिंक लेयर का काम क्या रहता है, डेटा को मैं क्या करना है, एड्रेस प्रोवाइड करना। वहाँ पे हम लोग मैक एड्रेस की बात करते हैं, मीडिया एक्सेस कंट्रोल और लॉजिक लिंक कंट्रोल की बात करते हैं। यहाँ पे वो क्या करता है, डेटा को IP datagram में कन्वर्ट करता है ताकि जो डेटा है वो आसानी से सोर्स से डेस्टिनेशन तक पहुँच जाए। तो आपको दोनों में मैं आपको तुलना भी करके बता रहा हूँ। और देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, या तो आप कुछ आपके एग्जाम में या तो TCP आएगा या OSI model आएगा, ठीक है, दोनों में से एक का आना कन्फर्म है भाई। बात करते हैं सेकंड हमारा, तो जैसे कि हमने कंपेयर करके बताया था कि जो हमारा जो OSI model का जो नेटवर्क लेयर होता है, तीसरे नंबर का लेयर होता है, वो सेम काम हमारा TCP/IP model में आपका इंटरनेट लेयर होता है, ठीक है। क्या नेटवर्क कहें या इंटरनेट कहें, बात एक ही है, इसीलिए मैंने ब्रैकेट वहाँ पे नेटवर्क लेयर भी आपको लिख दिया हुआ है, ठीक है। तो देखिए क्या कहता है कि TCP/IP model में जो इंटरनेट लेयर का जो काम रहता है वो यहाँ पे देखिए OSI reference model के थर्ड लेयर नेटवर्क लेयर की तरह ही काम करता है, जो ट्रांसपोर्ट लेयर तथा एप्लीकेशन लेयर के बीच में बैठे रहता है, या यूँ कहें कि उनके बीच में इंटरमीडिएट काम करता है। देख लीजिए सबसे पहले आपका एप्लीकेशन लेयर होता है, ठीक है ना, उसके बाद आपका ट्रांसपोर्ट लेयर होता है, उसके बाद आपका इंटरनेट एक्सेस लेयर होता है, और आपका उसके बाद क्या रहता है, आपका नेटवर्क एक्सेस लेयर होता है। यहाँ पे इंटरनेट, यहाँ पे नेटवर्क एक्सेस, ट्रांसपोर्ट और एप्लीकेशन। तो समझिए क्या इंटरनेट एक्सेस लेयर किसी किसी बीच में बैठा रहता है यहाँ पे, यहाँ पे आपको ये थोड़ा सा करेक्शन कर लीजिएगा भाई, क्योंकि जो इंटरनेट लेयर होता है वो हमारा जो है एप्लीकेशन लेयर और ट्रांसपोर्ट लेयर के बीच में ही नहीं रहता है। आपका ट्रांसपोर्ट लेयर और आपका नेटवर्क एक्सेस लेयर के बीच में रहता है, यहाँ पे रहता है आपका इंटरनेट लेयर, ठीक है ना। तो यहाँ पे ट्रांसपोर्ट लेयर, फिर नेटवर्क लेयर और यहाँ पे नेटवर्क एक्सेस लेयर, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा करेक्शन कर लीजिएगा। एप्लीकेशन लेयर को वो फिर क्या करता है, हाँ आप यूँ कह सकते हैं कि ट्रांसपोर्ट लेयर जो क्या करेगा, जो भी डेटा लेता है उसको एप्लीकेशन लेयर को आगे फॉरवर्ड करता है। ये देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, किसी प्रकार का कन्फ्यूजन क्रिएट नहीं करेंगे आप लोग। ये चलिए मैं आप ये देखिए भाई कुछ इस प्रकार से है कि उन्होंने कहा भाई कि जो नेटवर्क लेयर है वो जो है ट्रांसपोर्ट लेयर और नेटवर्क एक्सेस लेयर के बीच में बैठा रहता है। हाँ आप यूँ कह सकते हैं कि ट्रांसपोर्ट लेयर क्या करता है, इंटरनेट लेयर से जो भी डेटाग्राम पैकेट लेता है उसको क्या करेगा वो और सेगमेंट में डिवाइड करेगा और फिर उसको एप्लीकेशन लेयर का से प्रोवाइड करेगा। तो उसको थोड़ा सा आप करेक्शन कर लीजिएगा, ठीक है ना। चलिए तो मैं वापस वहीं पहुँचता हूँ। तो नेटवर्क लेयर का पता चल गया किससे कंपेयर किया गया है, तो इंटरनेट लेयर नेटवर्क लेयर से कंपेयर किया गया है। यह लेयर नेटवर्क में कनेक्शनलेस कम्युनिकेशन उपलब्ध कराता है। देखिए आपका जो नेटवर्क लेयर है, मीडियम तो दो प्रकार का होता है, हमने देखा हुआ है, एक connection oriented, connectionless, but internet possible नहीं होता है। देखिए एक छोटे से सिनेरियो के लिए तो ठीक है भाई, एक कमरा है तो वहाँ ब्रॉडबैंड लगा लीजिए और सबको आप क्या करिए फाइबर ऑप्टिक्स केबल की मदद से आप जो है कनेक्ट कर सकते हैं। बट ये बड़े सिनेरियो में बड़े जगह पे यूज़ होता है, ठीक है। तो वहाँ पे कनेक्शन लेस कम्युनिकेशन ही उपलब्ध कराता है और इसमें डेटा को आईपी डेटाग्राम के रूप में जो है छोटे छोटे पैकेट में डिवाइड करता है। और प्रत्येक जो हम डेटाग्राम पैकेट बनाते हैं उसमें कुछ इन्फॉर्मेशन स्टोर करना ज़रूरी है भाई कि उस डेटाग्राम पैकेट का आईडी क्या है। जैसे देखिए हम अगर उसको आईडी नहीं देंगे तो कैसे पता चलेगा कि ये पैकेट 1 है, ये पैकेट 2 है, ये पैकेट 3 है या डेटाग्राम 1 2 3 है। क्यों? क्योंकि देखिए एक उदाहरण से समझिए, मान लीजिए आप फिफ्थ को फर्स्ट समझ लीजिए, या उदाहरण के लिए देखिएगा, एक उदाहरण को कोरिलेट करके समझिएगा। आप सबने कभी न कभी किसी का मैरिज वाला वीडियो देखा होगा, तो आपको जो सीडी मिलता है उसमें 1 2 3 ही लिखा रहता है, पार्ट 1 पार्ट 2 पार्ट 3। अब ऐसा होता है कि पहले रिसेप्शन देख लें फिर हल्दी सेरेमनी देखें, ऐसा नहीं होता ना, उसमें 1 2 3 लिखा रहता है क्योंकि आप उसी क्रम में देखें आप। वैसे ही भाई जब आपको डेटा आप तक मिलेगा, अब देखिए 5 MB का मान लीजिए कोई सॉन्ग है या कोई मूवी है, अब उसको आप पहले क्लाइमैक्स देख रहे हैं फिर आप इंट्रोडक्शन सीन देख रहे हैं, तो ऐसा कैसे मतलब कुछ मज़ा आएगा ही नहीं ना। तो वैसे ही है भाई कि भाई जब आपको जो पैकेट मिल रहा है उसको आप एक क्या करिए, एक आईडी दीजिए। प्रत्येक पैकेट के पास एड्रेस होना चाहिए कि भेजने वाला कौन है, प्राप्त किसको करना है, तभी तो पता चलेगा ना कि रिसीवर कौन है। तो इसी चीज़ को मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कि जब आईपी डेटाग्राम पैकेट बनाया जाता है तो उसमें डेटाग्राम में सोर्स और डेस्टिनेशन का आईपी एड्रेस रहता है, जिससे आसानी से जो है जब रिसीवर के पास पहुंचे तो उसको पता चले कि हाँ भाई मुझे किसने भेजा है, कौन से ऑर्डर में भेजा है, ताकि उसी ऑर्डर में आप उसको जमा सके और जब प्राप्त हो जाए तो उसको आप उसको यूज़ कर सकें। क्लियर है क्या?
देखिए TCP/IP internet जो लेयर होता है उसमें कुछ इंपॉर्टेंट प्रोटोकॉल यूज़ किया जाता है। जैसे देखिए आपका एक है आपका IP protocol, internet protocol जो आपका है, एक जो आपको IP address provide करता है उसी के बेस पे आप क्या करते हैं, इंटरनेट से जुड़ पाते हैं। एक होता है आपका internet control message protocol, message से संबंधित है। एड्रेस रिजोल्यूशन प्रोटोकॉल है, एक reverse address resolution protocol है और इंटरनेट ग्रुप मैसेज प्रोटोकॉल है। देखिए इन सबको अलग से मैं डील करूंगा यदि आप लोगों को लगता है कि जानने का इच्छुक है तो। बाकी आपके जो 7.5 नंबर का क्वेश्चन आता है तो उसके लिए आप 4 लेयर और डायग्राम बस बनाएं, उतना सफिशिएंट है, ठीक है। हाँ, नॉलेज के लिए यदि आप कहेंगे कि हम इस प्रत्येक प्रोटोकॉल को आप डील करके बताएं करके, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं सबको अलग से एक एक उदाहरण के साथ आपको समझाऊंगा। बट एग्जाम के पॉइंट ऑफ से व्यू से और रिटर्न पेपर जो होता है आपका डिस्क्रिप्टिव पेपर एग्जाम में, तो उसके लिए आप सबको डील करेंगे तो आपका थोड़ा सा लेंदी हो जाएगा। तो आप जितना थ्योरी है परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से उतना सफिशिएंट है, ठीक है। तो मैं सिर्फ यहाँ पर नाम बता दिया मैंने, आप एक बार ऐसा याद करके जरूर रख लीजिएगा भाई कि इंटरनेट प्रोटोकॉल कौन से लेयर में होता है, है नहीं, RP ARP कौन सा होता है, IGMP ICMP, तो नाम याद रखना जरूरी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं आपका क्या है, थर्ड है आपका ट्रांसपोर्ट लेयर। तो OSI model की बात करें या TCP/IP model की बात करें, दोनों में ट्रांसपोर्ट लेयर का लगभग सेम ही काम होता है। ट्रांसपोर्ट लेयर क्या करता है आप सबको पता ही है, है नहीं। ट्रांसपोर्ट लेयर का काम क्या रहता है, जो भी नेटवर्क लेयर के द्वारा हमें जो पैकेट मिलता है उसको हम क्या करते हैं, सेगमेंट में छोटे छोटे भाग में उसको डिवाइड करते हैं। और ये हमारा तीसरे नंबर का लेयर होता है, इसे सेगमेंट यूनिट के भी नाम से जानते हैं। एंड टू एंड कम्युनिकेशन के लिए सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका लेयर होता है ये ट्रांसपोर्ट लेयर, ठीक है। और आपका जो ये किसे किसके बीच में बैठता है, तो इंटरनेट लेयर, ट्रांसपोर्ट लेयर जो है इंटरनेट लेयर और एप्लीकेशन लेयर के मध्य में बैठा रहता है। इंटरनेट लेयर से जो भी डेटाग्राम जाता है वो ट्रांसपोर्ट लेयर में जाता है। ट्रांसपोर्ट लेयर उसको और यदि आवश्यकता है छोटे छोटे सेगमेंट में, जैसे देखिए 5 MB का डेटा को उसने क्या किया है, डेटाग्राम बनाया 1-1 MB का। अब यदि रिसीवर कहता है कि भाई मैं 1 MB भी रिसीव नहीं कर पाऊंगा, तो उसको अगेन वो छोटे छोटे सेगमेंट में डिवाइड करता है। तो बड़े पैकेट को छोटे पैकेट में डिवाइड करना एक प्रकार का हमारा क्या कहलाता है, सेगमेंटेशन कहलाता है, सेगमेंट करना। तो उसको जो है और जो है 1 MB को क्या करेगा वो 512 में हो सकता है, 512 KB में वो डिवाइड करे, या जैसा रिसीवर का डिमांड रहेगा ये रहता है। मुख्य काम रहता है इसमें क्या करना, एरर को चेक करना। जो भी डेटा सेंडर जो है भेज रहा है तो ट्रांसपोर्ट लेयर का काम क्या है कि डेटा में किसी प्रकार का एरर ना हो, एरर चेकिंग करना, एरर को डिटेक्ट करना, उसको करेक्ट करना, ये हमारा काम रहता है एरर चेकिंग का। आपका पूरा का पूरा जो है सिलेबस में आपका एक यूनिट है जो ट्रांसपोर्ट लेयर के फंक्शन पर बेस्ड है, वहाँ पे मैं आपको बताऊंगा एरर डिटेक्शन और करेक्शन कितने प्रकार का होता है। वहाँ पे सब चीज़ मैं उदाहरण के साथ आपको डील करूँगा। आपका हेमिंग कोड है, चेकसम है, ये सब आपका क्या है, एरर डिटेक्शन और करेक्शन को जो है ठीक करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। फ्लो कंट्रोल है, जैसे कि मैंने भी कहा कि आप यदि सेंडर हैं, सेंडर बोलते हैं कि मैं 5 MB का डेटा भेजूंगा, रिसीवर कहता है नहीं भाई मेरी स्पीड 5 MB data receive करने की नहीं है, तो क्या करेगा, फ्लो कंट्रोल करेगा और वो बोले कि भैया 1 MB भेजिए या 2 MB भेजिए, ऐसा। तो इस प्रकार से जितना रिसीवर का रिसीव करने की स्पीड रहता है उसके हिसाब से हम क्या करते हैं, फ्लो का मतलब आपका जो बहाव है उसका फ्लो क्या करना, कंट्रोल करना, फ्लो कंट्रोल कहलाता है। उसमें भी हम लोग पढ़ेंगे, स्लाइडिंग विंडो प्रोटोकॉल पढ़ेंगे, स्टॉप एंड वेट प्रोटोकॉल पढ़ेंगे, पूरा का पूरा एक यूनिट ही है ट्रांसपोर्ट लेयर। तो आप जो है ज़्यादा मत सोचिए, बस इसको एक बार जो है रीड कर लीजिए, ठीक है। रिसीवर और सेंडर तक पहुंच सके आसानी से, यही मुख्य काम रहता है। इसको हम लोग क्या कहते हैं, एंड टू एंड कम्युनिकेशन कहते हैं, end to end communication provide कराता है, ठीक है। दो मुख्य प्रोटोकॉल यूज़ होता है ट्रांसपोर्ट लेयर में, एक होता है TCP और एक होता है आपका UDP। Transmission control protocol किसके लिए होता है, वायर्ड के लिए होता है, जिसको हम लोग कनेक्शन ओरिएंटेड कहते हैं। और UDP जो हमारे किसके लिए होता है, वायरलेस के लिए होता है। मतलब यदि कंप्यूटर वायरलेस से जुड़े हुए हैं तो वो UDP मतलब यूजर डेटाग्राम प्रोटोकॉल यूज़ करता है। और आपका जो है यदि कनेक्शन ओरिएंटेड है, वायर है, केबल है, तो वहाँ पे TCP का प्रयोग किया जाता है। इसको मैं और स्पीड से इसलिए पढ़ा रहा हूँ क्योंकि OSI model पे मैंने इसको अच्छे से उदाहरण के साथ डील करके समझाया हुआ है वहाँ पे, और दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है। इसको आप जो है वहाँ से देख लीजिएगा, ठीक है। अंतिम और सबसे लास्ट हमारा है एप्लीकेशन लेयर प्रोटोकॉल। ये भी आपका क्या है, सेम है। एप्लीकेशन आप जो यूज़ करते हैं आपके मोबाइल में ऐप जिसको कहते हैं, बस हाँ भाई वही है, एप्लीकेशन कहें, ऐप कहें, सॉफ्टवेयर कहें। तो देखिए होता क्या है कि यूज़र जो सबसे ज़्यादा काम इसी पे करता है। बाकी जितने भी लेयर हैं आपके, ट्रांसपोर्ट लेयर है, नेटवर्क लेयर है, ठीक है, इंटर नेटवर्क एक्सेस लेयर कहें, या और आपके OSI model के जो 6 लेयर हैं, इससे यूज़र डायरेक्ट नहीं जुड़ा रहता है। वो सभी के सभी क्या कहते हैं, इनबिल्ट होता है। वो जो है कैसे डेटा फ्लो हो रहा है वो हम आपको नहीं दिखा सकते, सिर्फ एक कल्पना मात्र है कि हाँ डेटा इस फॉर्मेट में है, डेटा फ्रेम के फॉर्मेट में है कि बीट के फॉर्मेट में है, ये हम चीज़ें सिर्फ सुन सकते हैं, हम देख नहीं सकते उसको। बट एप्लीकेशन लेयर मतलब आपकी एप्लीकेशन जैसे कि आपके ब्राउज़र हो गया, ठीक है, कंप्यूटर में ब्राउज़र रहेगा तभी तो आप उसको यूज़ करेंगे ना। जैसे देखिए आपको मेल ही प्राप्त होता है तो कैसे होता है, सबसे पहले आप आपको कंप्यूटर लॉगिन करते हैं, फिर आप वेब ब्राउज़र कोई भी क्रोम है, फायरफॉक्स ओपन करते हैं, उसके बाद वहाँ पे जाके सर्च करते हैं जीमेल, गूगल का जीमेल, फिर जीमेल में आपका क्या होता है, ऑथेंटिकेशन चेक किया जाता है, यूज़र आईडी पासवर्ड डालते हैं, फिर आपका मेल आईडी ओपन होता है और फिर वहाँ पर जो भी आपको फ्रेंड आपको मेल किया रहता है वो आप वहाँ से रीड कर पाते हैं। तो देखिए आपका दोस्त जो एक सिंगल क्लिक करता है आपका मेल आपका सेंड हो जाता है और वैसे ही आपके पास प्राप्त हो जाता है। बट वो उतना आसान नहीं होता है भाई, वो पूरे के पूरे 6 लेयर का प्रयोग करके जो है वो आप तक पहुंचता है। फिर हम उसको आसानी से क्या करते हैं, वेब ब्राउज़र की मदद से उसको हम ओपन करते हैं और उसको रीड करते हैं। तो देखिए इसी चीज़ को मैं यहाँ पर लिखा हुआ हूँ कि TCP/IP protocol की सबसे उच्चतम मतलब सबसे ऊपर का लेयर होता है एप्लीकेशन लेयर होता है। यह लेयर नेटवर्क सर्विसेज उपलब्ध कराने से संबंधित है। देखिए कैसे, तो इसमें होता है क्या है कि डेटा आपका कौन से फॉर्मेट में आया है। देखिए क्या होता है, कई बार हम डेटा को रेयर फाइल बना के भेजते हैं। आप लोगों ने यदि रेयर फाइल नहीं सुना है तो भाई बहुत गलत बात है, क्योंकि फर्स्ट ईयर में मैंने आप लोगों को रेयर फाइल के बारे में बताया हुआ है, या उसको हम लोग विनजिप भी कहते हैं। विनजिप मतलब आप क्या करते हैं, मैं बताऊंगा आप समझ जाएंगे कि बड़े डेटा को हम लोग कंप्रेस करने के लिए टेक्निक यूज़ करते हैं, उसको हम लोग रेयर फाइल या विनजिप कहते हैं। क्या करते हैं, 5 MB का फाइल है, यदि हम उसको रेयर फाइल बनाते हैं तो उसका साइज कंप्रेस करके मान के चलिए वो एक आध MB का साइज़ तो रिड्यूस कर ही देता है, ठीक है। तो डेटा का फॉर्मेशन क्या है, किस फॉर्मेट में आ रहा है, डेटा को इनकैप्सुलेट करके आना मतलब डेटा को क्या करते हैं हम लोग, इनकैप्सुलेशन आप लोग अभी पढ़ने वाले हैं C++ में, फिर मैं आपको बता देता हूँ। इनकैप्सुलेशन का अर्थ क्या होता है, डेटा को हाइड करके रखा रहता है, उसके ऊपर कुछ परत बना के रहता है। जैसे हम लोग गिफ्ट वगैरह देते हैं तो क्या करते हैं, हम जो गिफ्ट रहता है उसके ऊपर हम क्या करते हैं, एक प्रकार से हम उसको कवर कर देते हैं, इन्वॉल्व लगा देते हैं। उसी प्रकार से इनकैप्सुलेशन होता है, डेटा को डायरेक्ट ना रख के उसके ऊपर हम क्या करते हैं, सिक्योरिटी के लिए उसको कवर करके रखते हैं, इनकैप्सुलेट करके रखते हैं, ठीक है क्या। तो ये लेयर जो है ह्यूमन इंटरेक्शन पर काम करती है। जैसे देखिए आप ब्राउज़र ओपन करेंगे, ब्राउज़र में ही फिर आप क्या करते हैं, जीमेल पे लॉगिन करेंगे और उसके बाद फिर आप क्या करते हैं, ईमेल है ये व्हाट्सअप है, जो भी उसको आप प्राप्त कर सकते हैं। एप्लीकेशन के लिए जो है विंडो प्रोवाइड कराता है, वो हमारा काम है एप्लीकेशन लेयर का। क्लियर है क्या। एप्लीकेशन लेयर को डेटा भेजना जो है, इस लेयर का जो है ट्रांसपोर्ट लेयर को डेटा भेजना और उसे डेटा प्राप्त करना, यही हमारा एप्लीकेशन लेयर का काम है। क्यों? क्योंकि एप्लीकेशन लेयर किसके कहाँ रहता है, एप्लीकेशन लेयर जो है ट्रांसपोर्ट लेयर के बाद रहता है। तो एप्लीकेशन लेयर का डायरेक्ट कनेक्शन किससे रहता है, ट्रांसपोर्ट लेयर के रहता है। यहाँ से डेटा प्राप्त करता है और उसी को डेटा सेंड करता है। ये हमारा एप्लीकेशन लेयर का काम होता है। कुछ इंपॉर्टेंट प्रोटोकॉल है, जैसे देखिए HTTP hyper text transfer protocol आप लोगों ने देखा होगा, URL में देखिएगा कैसे लिखा रहता है, HTTP है डबल स्लैश, यहाँ पे क्या लिखा है www.google.co.in। तो ये देखिए ये जो HTTP है ये आपका हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, ये क्या करता है, वो प्रोटोकॉल है जो हमको इंटरनेट में किसी भी वेबसाइट पर जो है पहुंचाने का काम करता है। उसके बाद हम लोग WWW use करते हैं, WWW world wide web, वो हमको सर्वर तक पहुंचाता है, ठीक है। यदि किसी को आप मेल भेजना चाहते हैं तो उसके लिए हम लोग simple mail transfer protocol use करते हैं, जिसको हम लोग SMTP कहते हैं। डायनेमिक होस्ट कॉन्फ़िगरेशन के लिए हम लोग DHCP protocol use करते हैं। डोमेन नेम सिस्टम, जैसे देखिए आप लोग जो है www.google.co.in ऐसे याद रखते हैं नहीं, क्योंकि वो हमको याद रखना आसान रहता है, लेकिन इसी में आपको IP address रहता है। तो ये जो हमारा डोमेन नेम सिस्टम है, ये एक पूरा पूरा एक अलग से पाँचवें यूनिट में आपको मैं पढ़ाऊंगा। ये क्या करता है, IP address जो रहता है उसको वो नाम में कन्वर्ट करता है, किसमें, नेम में। जैसे देखिए आपको यदि google.co.in है तो इसका IP address जैसे ऐसा कुछ होगा 127.0.0.1। हालांकि अभी तो आप लोगों ने इंटरनेट प्रोटोकॉल के अंतर्गत IP address नहीं देखा है तो समझ में नहीं आएगा, बट मेरा काम है कि बताना है। तो ये क्या करता है, IP address को मतलब पते को नाम में कन्वर्ट करता है। फिलहाल आप इतना ही समझ लीजिए। क्या, कौन, DNS, ठीक है। एक होता है आपका सिंपल नेटवर्क मैनेजमेंट प्रोटोकॉल और FTP जो सबसे ज़्यादा यूज होता है। आप लोग जो व्हाट्सएप के थ्रू फोटो भेजते हैं, ऑडियो भेजते हैं, तो ये जो है किसके मदद से भेज पाते हैं आप, FTP file transfer protocol की मदद से आप भेज पाते हैं। तो ये था हमारा transmission control protocol, internet protocol TCP/IP जिसको हम लोग बोलते हैं ना जी, ठीक है। तो आज की क्लास मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर कर लीजिए और कमेंट करके बताइएगा मुझे। चलिए मैं क्वेश्चन पूछ लेता हूँ आपसे कि आप जो मुझे बताइए, डेटा लिंक लेयर में डेटा किस फॉर्मेट में होता है? डेटा लिंक लेयर में डेटा किस फॉर्मेट में होता है? जैसे उदाहरण के लिए मैं आपको बता देता हूँ, फिजिकल लेयर में बीट के फॉर्म में होता है, ठीक है ना। तो आप मुझे बताएंगे कि डेटा लिंक लेयर में डेटा कौन से फॉर्मेट में होता है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.